नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। इस वीडियो में हम लोग करेंगे सामान्य ज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चन, जो कि आपका होगा प्रैक्टिस सेट खंड शिक्षा अधिकारी एग्जाम के लिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा दें ताकि आने वाले टाइम में आपको वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन बनता है, विश्व का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा जो बांध है ऑप्शन बी हो जाएगा रोगुन, जो कि पड़ता है तजाकिस्तान में। अगला क्वेश्चन है, अहमदाबाद के पास स्थित द्वीप है, तो कौन सा ये द्वीप है? ऑप्शन डी दमन और दीव। अगला आपका क्वेश्चन गाइस है, निम्न में से कौन सी रचना अश्वघोष की है? तो ऑप्शन डी ये सभी, मतलब बुद्ध चरित्र भी है और सौंदरानंद भी है और सारिपुत्र प्रकरण भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी हैं? ऑप्शन डी खान अब्दुल गफ्फार खां। अगला क्वेश्चन है, वृक्षों की आयु के अध्ययन का विज्ञान है? ऑप्शन है डेंड्रोक्रोनोलॉजी। और अगला क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? ऑप्शन डी कृष्णा नदी पर किया गया है। अगला क्वेश्चन आपका गाइस बनता है, संपदा कर भारत में पहली बार किस वर्ष में लागू किया गया? ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन। अगला है, आगा खां पैलेस स्थित है, तो आगा खां पैलेस कहाँ स्थित है? ऑप्शन सी पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लेखक हैं? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खुशवंत सिंह। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर जयंती नार्लिकर ने किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया है? ऑप्शन बी खगोल भौतिकी। अगला क्वेश्चन है, शहीद भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा कब दी गई? ऑप्शन सी मार्च उन्नीस सौ इकतीस। अगला क्वेश्चन है, कौन सा संवैधानिक संशोधन छः से चौदह वर्षों के बीच के सभी बच्चों के लिए शिक्षा को एक मौलिक अधिकार बनाता है?
ऑप्शन सी छियासीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है गाइस, मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा वर्ष 1948 में स्वीकृत की गई थी। तो ऑप्शन बी महासभा द्वारा। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की पदावधि है। ऑप्शन डी नौ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय विधि का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी, तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा ग्रोसियस को। नेक्स्ट, उत्पाद शुल्क क्या है? तो उत्पाद शुल्क क्या होता है? ऑप्शन बी अप्रत्यक्ष कर जो होता है वो उत्पाद शुल्क होता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की गणपूर्ति है। तो गणपूर्ति क्या है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की? ऑप्शन ए पंद्रह न्यायाधीश। अगला है, भारत में प्रत्येक वर्ष विधि दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन सी छब्बीस नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है, अंटार्कटिक क्षेत्र में ओजोन छिद्र का बनना चिंता का विषय है, इस क्षेत्र के बनने का संभावित कारण क्या है? इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विशिष्ट ध्रुवीय वाताग्र तथा समतापमंडलीय बादलों की उपस्थिति तथा क्लोरोफ्लोरोकार्बनों का अंतर्भाव। ओके, मतलब सीएफसी कार्बन का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तृतीय पीढ़ी का मानव अधिकार है? ऑप्शन डी विकास का अधिकार। भारत में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना की गई थी। ऑप्शन ए उनतीस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति में वरीयता दी जाती है। ऑप्शन सी भारत के मुख्य न्यायाधीश और उच्चतम न्यायालय के तीन वरिष्ठ न्यायाधीशों की राय को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने का प्राथमिक उत्तरदायित्व किसका है? ऑप्शन बी सुरक्षा परिषद का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का तात्पर्य है वह अर्थव्यवस्था जिसमें। ऑप्शन बी प्राइवेट सेक्टर के साथ पब्लिक सेक्टर का सह अस्तित्व हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन का संबंध पर्यावरण संरक्षण से नहीं है? ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं।
अगला जैन साहित्य को कहा जाता है। ऑप्शन बी आगम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का सदस्य था? Option B doctor Nagendra Singh. अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन कासिम ने अपना पहला सफल अभियान आरंभ किया था, कहाँ से आरंभ किया था? ऑप्शन ए देवल से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मुस्लिम विधि का स्रोत है? ऑप्शन डी ये सभी, मतलब कुरान भी है, इज्मा भी है और कियास भी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उत्पादों का उत्पादों व प्रमुख उत्पादक राज्यों में से कौन सा युग्म गलत है? तो ऑप्शन सी गलत हो जाएगा और बाकी के जो तीन है वो सही हो जाएंगे, जिसमें पहला है लाल मिर्च, ये हो जाएगा आंध्र प्रदेश, फिर है केसर, ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर, फिर है डी प्राकृतिक रबड़ जो कि हो जाएगा केरल। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1940 में अगस्त प्रस्ताव प्रस्तुत करने वाला वायसराय था? Option B Linlithgow. अगला है, भारत के संविधान में सार्वजनिक आदेश मद का समावेश है। ऑप्शन बी राज्य सूची में। अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन के समय की सूचनाएं निम्न में से किसकी रचनाओं में मिलती हैं? Option B Kalhana. Laser का आविष्कार किसने किया? तो लेजर का आविष्कार जो किया था option B C H Townes ने किया था। और अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के संदर्भ में भुवन क्या है? ऑप्शन सी इसरो का भू पोर्टल, जियो पोर्टल, जिसमें भारत के त्रिबिंब प्रतिबिंबन की क्षमता है। अगला है, लीबिया की मुद्रा क्या है? तो लीबिया की जो मुद्रा है ऑप्शन डी दिनार है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के किस शासक ने सर्वप्रथम रुपए का सिक्का चलाया? Option A Sher Shah Suri. और अगला क्वेश्चन है, India and Pakistan in war and peace पुस्तक के लेखक कौन है? Option D J N Dixit. Next question बनता है गाइस, घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप किस क्रम में जोड़े जाते हैं? ऑप्शन बी समानांतर क्रम में। अगला क्वेश्चन आपका गाइस बनता है, निम्नलिखित में से किसका नाम ग्रीक पौराणिकी के ईश्वर जीएस के बाबा के नाम पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्लूटो।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विश्व में अंटार्कटिका पर सर्वप्रथम पहुंचा? ऑप्शन डी, थोड़ा सा ऊपर करते हैं फिर बताते हैं। ऑप्शन डी केवियन गोटलिएब बेलिंगसासेन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? आपको गलत वाला बताना है। ऑप्शन ए पहला हो जाएगा गलत, ओके, और बाकी के जो तीन है वो सही हो जाएंगे, जिसमें है बी केंटू, केंटू का हो जाएगा काराकोरम, फिर है करेबा, ये हो जाएगा कश्मीर घाटी, फिर है पीर पंजाल, ये हो जाएगा लघु हिमालय। अगला हिड़कल परियोजना किस नदी और किस राज्य में है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी घाट प्रभा कर्नाटक। शिवाजी ने निम्न में से किसके साथ सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि की थी? ऑप्शन सी राजा जयसिंह। निम्नलिखित युग्मों में से गलत युग्म का चयन करना है और कूट द्वारा आंसर बताना है। ऑप्शन डी हो जाएगा सिर्फ वी, तो बी वाला जो हो जाएगा वो आपका गलत हो जाएगा, बाकी के जो तीन हैं वो सही हो जाएंगे, जिसमें पहला है जोग, इसका हो जाएगा शरावती नदी, फिर है पुनासा, पुनासा का हो जाएगा चंबल नदी, फिर है चूलिया, इसका हो जाएगा चंबल नदी। ओके, अगला है शीतकालीन फसलों को विभिन्न राज्यों में अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, इस क्रम में गलत सुमेलित युग्म को पहचानें। तो ऑप्शन सी हो जाएगा गलत, बाकी के जो तीन है वो सही हो जाएंगे, जिसमें पहला है उत्तर प्रदेश, ये हो जाएगा अगहनी, फिर है पश्चिम बंगाल, ये हो जाएगा अमन, फिर है असम, बाओ या साली। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा है? Option D Tripura. Next है, ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? ऑप्शन सी भानु अथैया। अगला, चंडीगढ़ शहर का डिजाइन बनाया था? ऑप्शन डी ली कार्बूजियर ने। और आज का लास्ट है, फ्लाइंग सिख के नाम से कौन प्रसिद्ध है? Option A Milkha Singh. Guys आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.